दोस्तों, lactogen pro milk powder Nestle company के द्वारा प्रमोट किया जाता है। lactogen pro 2 नंबर मिल्क पाउडर छह महीने से बारह महीने तक के बच्चे को पिलाया जाता है। lactogen pro milk powder Bharat में बहुत ज़्यादा बिकने वाला मिल्क पाउडर है। यह मिल्क पाउडर आपको मेडिकल स्टोर, किराना की दुकान और ऑनलाइन भी आसानी से मिल जाएगा। आज इस वीडियो में इस मिल्क पाउडर को पिलाने और तैयार करने के सही तरीका के बारे में जानकारी लेंगे। साथ ही साथ उन सावधानी की जानकारी लेंगे जो मिल्क पाउडर पिलाते समय आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, कृपया वीडियो को पूरा जरूर देखें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें, क्योंकि मिल्क पाउडर अब हर परिवार का हिस्सा बन चुके हैं। जैसे ही बच्चे का जन्म होता है, डॉक्टर या पेरेंट्स तुरंत बच्चे को फार्मूला मिल्क पिलाने की सलाह देते हैं। हालांकि हर कोई जानता है कि माँ का दूध ही बच्चे की सेहत के लिए सर्वोत्तम है, पर कुछ सिचुएशन ऐसी होती है जिसमें माँ अपने बच्चे को दूध नहीं पिला पाती है और फिर बच्चे को फार्मूला मिल्क पिलाना होता है। और जब फार्मूला मिल्क चूज करने की बात हो तो पेरेंट्स हमेशा एक अच्छे फार्मूला मिल्क की तलाश में रहते हैं। lactogen pro 2 नंबर मिल्क पाउडर के मुख्य तत्व L reuteri, A L A alpha linolenic acid, iron और प्रोटीन है। एल रियूट्री एक प्रोबायोटिक होता है जो गट हेल्थ पर बेहतर काम करता है। इसके अलावा lactogen pro milk powder में जितने न्यूट्रिएंट्स को ऐड किया गया है वो सभी बच्चे के बेहतर विकास के लिए जरूरी होते हैं। आयरन खून की पूर्ति के लिए, कैल्शियम स्ट्रॉन्ग बोन के लिए, साथ ही साथ सोडियम पोटेशियम ब्लड प्रेशर और जिंक इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग रखने के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। इस पाउडर में A L A L A को ऐड किया गया है, जिन्हें ओमेगा फैटी के नाम से जानते हैं, जो ब्रेन ग्रोथ के लिए जरूरी होता है। जिन बच्चों में ओमेगा फैटी की मात्रा कम रहती है, उन बच्चों का मानसिक और शारीरिक विकास सही से नहीं हो पाता है। इसके अलावा इसमें वो सभी विटामिन अच्छी मात्रा में होते हैं जो इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग रखने के लिए जरूरी होते हैं, और वो सभी मिनरल्स भी है जो हेल्थ ग्रोथ के लिए जरूरी होते हैं। इन सभी एलिमेंट के होने का फायदा यह है कि जब बच्चा इसको पिएगा तो यह मिल्क पाउडर आसानी से डाइजेस्ट हो जाता है। आसानी से डाइजेस्ट होने का फायदा यह है कि बच्चा इसको कई बार पी सकता है, जिससे बच्चा भूखा नहीं रहेगा और बच्चे की सेहत अच्छी बनी रहेगी। अब बात करेंगे कि इस मिल्क पाउडर को कब, कैसे और कितनी बार बच्चे को पिलाना चाहिए, जिससे फार्मूला मिल्क से बच्चे की सेहत पर बुरा प्रभाव न पड़े। तो सबसे पहले हाथों को अच्छे से साफ करके जिस बर्तन से दूध पिलाना है उसे गुनगुने पानी में अच्छे से साफ करना होता है। फिर पानी को पाँच मिनट तक उबालकर ठंडा होने देना है। उसके बाद पानी की मात्रा एम एल में मापकर उसमें मिल्क पाउडर को मिलाना होता है। कुछ लोग गलती करते हैं और बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा मिल्क पाउडर पिलाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि ज़्यादा पाउडर पिलाने से बच्चे को ज़्यादा फायदा करेगा, पर ऐसा नहीं है। ज़्यादा पाउडर पिलाने से बच्चे को लूज मोशन और पेट दर्द की परेशानी हो सकती है। अब बात करें कि कितने पानी में कितना पाउडर मिलाना चाहिए, तो सात महीने से नौ महीने के बच्चे को 210 ml पानी में सात चम्मच, 10 से 12 महीने के बच्चे को भी 210 ml पानी में सात चम्मच पाउडर ऐड करना होता है और एक दिन में तीन से चार बार तक पिला सकते हैं, जो इस टेबल में बताया गया है। पर आप ऐसे समझ लो कि बच्चा चाहे छह महीने का हो या बच्चा बारह महीने का, हमेशा 30 ml पानी में एक चम्मच पाउडर मिलाकर पिलाना होता है। और चम्मच में पाउडर चम्मच की सेप तक लेना चाहिए, ज़्यादा ऊपर तक नहीं लेना चाहिए। और यह पूरी विधि इस पाउडर पर दिए स्कैन कोड को स्कैन करके भी देख सकते हैं। एक और महत्वपूर्ण जानकारी, अगर आप बच्चे के लिए दूध तैयार करते हैं और बच्चा पी लेता है और यदि उसमें से कुछ दूध बच जाता है तो उसे रखना नहीं होता है, मतलब हर बार बच्चे को नया दूध तैयार करके पिलाना होता है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।